याजक पद में परिवर्तन इब्रान्यों की पत्री अधियाई साथ वचन एक से अठाइस यह मल्की सिदक सालेम का राजा और परम्प्रधान परमेश्वर का याजक सरवदा याजक बना रहता है जब अब्राहम राजाओं को मार कर लोट जाता है तो इसी ने उससे भेट करके उसे आशिश दी इसी को अब्राहम ने सब वस्तों का दस्वा अंस भी दिया यह पहले अपने नाम के अर्थ के अनुसार धर्म का राजा और फिर शालेम अर्थात शान्ती का राजा है जिसका न पिता न माता न वनसावली है जिसके दिनों का न आदी है और न जीवन का अंत है परन्तु परमेशवर के पुत्र के स्वरुप ठहर कर वहां सदा के लिए याजग बना रहता है जब इस पर ध्यान करो कि वह कैसा महान था जिसको कुलपती अबराहम ने लूट के अच्छे से अच्छे माल का दस्वा अंस दिया लेवी की संतान में से जो याजग का पद पाते हैं उन्हें आगना मिली है कि वे लोगो अर्थात अपने भाईयों से चाहे वे अबराहम की ही देश से क्यो नजन में हो व्यवस्था के अनुसार दस्वा अंस ले पर इसने जो उनकी वनसावली में से भी न था अबराहम से दस्वा अंस लिया और जिसे प्रतिगनाय मिली थी उसे आसिस दी इसमें संदे नहीं कि छोटा बड़े से आसिस पाता है और यहां तो मरन हार मनुष्य दस्वा अंस लेते हैं पर वहां वही लेता है जिसकी गवाही दी जाती है कि वह जीवित है तो हम यहां भी कह सकते हैं कि लेवी ने दी जो दस्वा अंस लेते हैं अबराहम के द्वारा दस्वा अंस दिया क्योंकि जिस समय मलकी सिदक ने उसके पिता से भेट की, उस समय वहाँ अपने पिता की देह में था, यदि लेविय याजक पत के द्वारा सिध्धी प्राप्थ हो सकती है, जिसके सहारे लोगों को व्यवस्ता मिली थी, तो फिर क्या आवशकता थी, कि दूसरा याजक मल्की सिदेख की रिती पर खड़ा हो, और हारुन की रितिका न कहलाए, क्योंकि जब याजक का पत बदला जाता है, तो व्यवस्ता का भी बदलना अवश्य है, क्योंकि जिसके विशे में ये बात कही जाती है, कि वह दूसरे गोत्र का है, जिसमें से किसी ने वेदी की सेवा नहीं की, तो प्रगट है कि हमारा प पर एरिक आगना की व्यवस्ता के अनुसार नहीं, पर अविनासी जीवन की सामर्थ के अनुसार निव्त हुआ हो, क्योंकि उसके विशे में यह गवाही दी गई है, तो मलकी सिदर की रिति पर युगानु यूप याजक है, इस प्रकार पहली आगना निरबल और मिस्फल ह होने के कारण लोफ हो गई, इसलिए कि व्यवस्ता ने किसी बात की सिद्धी नहीं किया, और उसके स्थान पर एक ऐसी उत्तम आशा रखी गई है, जिसके द्वारा हम परमेश्वर के समीब जा सकते हैं, मसी की नियुक्ती बिना सपत नहीं हुई, क्योंकि वे तो बिना सप याजक ठहराए गए, पर यहां सपत के साथ उसकी और से नियुक्त किया गया, जिसने उसके विशे में कहा कि प्रभु ने सपत खाई, और वह उसके फिर ना पच्छताएगा कि तु युगानु युक याजक है, इस प्रकार येश्व एक उत्तम वाचा का जामिन ठहरा, व उसके द्वारा परमेश्वर के पास आते हैं, वह उनका पूरा पूरा उद्धार पा सकता है, क्योंकि वह उनके लिए मिंती करके सरवदा जिवित है, अतहर ऐसा ही महायाजक हमारे युग्य था, जो पवीत्र और निस्प कपट और निर्मल और पापियों से अलग और स्व नहीं बार में पूरा कर दिया, क्योंकि व्यवस्था तो निर्बल मनुष्य को महायाजक नियुक्त करती है, परंत उस सपत का वचन, जो व्यवस्था के बाद खाई गई, उस पुत्र को नियुक्त करता है, जो युगन युप के लिए सिद्ध किया गया है, येश्व स्व समय में, राजा कलोलार्दुमोर और अन्य राजाओं के मद्यसंदी हुई, वे सदों और अमुरा के सारे धन और भोजन की वस्थों को लुट कर चले गए, तब अबराहम ने अपने कुटुम के युद कौशल में निपुन दासों को लेकर और अस्त सस्त्र धारन करके वापस ले आया, जब अबराहम अपने शत्रु राजाओं को हरा कर वापस आ रहा था, तब शालेम का राजा मलकी सिदक, जो परम प्रधान इश्वर का याजब था, रोटी और दाख मदु ले आया, और उसने अबराहम को आशिष थी, तब अबराहम ने उसको सब वस्तों का दस्मांस दिया, बाइबल में महायाजक मलकी सिदक की महांता और महायाजकों के क्रम का चित्रन क्या गया है, जिसमें महायाजक मलकी सिदक शांती का राजा और धर्म का राजा है, जिसका ना कोई पिता, ना माता, ना वन्सावली है, जिसके दिनों का ना आदी है और ना जीवन का अंध है परंतु परमेश्वर के पुत्र के स्वरुप ठहर कर वहां सदा के लिए याजग बना रहता है बाइबल हमें यह कहती है कि साउधानी पुर्वक येशु मसी की महानता पर विचार करे जो मलकी सिदक की रिती पर युगानो यूग याजग है नया नियम में येशु मसी की महायाजग की तुलना पुराने नियम के हारुन महायाजग से की गई है लेवी गोतर के वनसज याजग बने और वे उन लोगों से दस्वांस लेते थे जो उनके भाई थे भले ही फिर वे अबराहम के वनसज क्यों नहो लेकिन जब अबराहम ने मलकी सिदक मह इसमें संदे नहीं कि छोटा बड़े से आसिस पाता है इब्राहम भी मलकी सिदक याज़क दुबारा आशिस पाया गए जब हमें अपने विश्वास में कैसे जीना चाहिए क्या हमें पूराने नियम के मिलाप वाले तंबु की बलिदान की प्रथा पर जो परमेश्वर ने आ पर निर्भर होना चाहिए अब यहाँ इस बात पर निर्भर करता है कि हम कौन सी व्याख्या को चुनते हैं या तो हम आसिस होंगे या शापीत पाएंगे क्या हम परमेश्वर के वच्चत पर विश्वास कर जीवन जीते हैं और प्रती दिन बलिदान चड़ाते हैं या हम येशु मसी पर विश्वास करके उसके उद्धार पर भरोसा कर जो उसने पानी और लहु से एक ही बार हमेशा के लिए दिया है। हमें उक्त दोनों में से एक को चुनना ही पड़ेगा। पूराने नियम के दिनों में इसराइली लोग हारुन याजग के और लेवी याजग की संतानों को देखा करते थे। लेकिन नए नियम में यदि यह पूछा जाता कि कौन उत्तम है येशु मसी या हारुम के बंस के आजग तो बिना संकोच यह उत्तर होगा कि येशु मसी उत्तम है लेकिन लोग इस सत्यता को जानते हुए भी बहुत कम लोग इसका अरुण सरन करते हैं बाइबल इस प्रश्ण का साफ तोर पर उक्तर देती है यह हमें कहती है कि येशु दूसरे गोत्र का था जिसमें किसी ने वेदी की सेवा नहीं कि थी उसने स्वर्ग्य याजग पत को संभाला क्योंकि जब याजग का पत बदला जाता है तो व्यवस्ता का भी बदलना पुसरन करे और उसका पालन करे तब लोगों ने से ऐसा ही करने का प्रण लिया क्यों परमेश्वर ने प्रतों वाचा को दूर कर दूसरी को स्थापित किया क्योंकि मनुस्य इतने कमजोर थे कि वे उस प्रतों वाचा के अनुसार नहीं चल सकते थे बाइबल के अनुसार इस्राइलियों ने यह सपत खाई थी कि वे परमेश्वर की व्यवस्था के अनुरूप उसका पालन करेंगे। के वृत्तान से दूसरा राजाओ के वृत्तान तक वे अपने अगुवो का निरादर करने लगे। उसके बाद तो उन्होंने मिलाव पाला तंबु की पवित्र बलिदान की प्रथा को बदल दिया। और अंत में मलाकी के समय में वे बलिदान हेतु लंगडे एवं रोगी पस करते थे। बजाए इसके कि उन्होंने बलिदान चड़ा कर मनमाना नियम विरुद व्यवस्था को बदल दिया। पूराने नियम में इसराइलियों ने कभी भी परमेशुर के आदेशु का पालन नहीं किया। वे सरलता से उन उद्धार की योजनाओं को जो व्यवस्था म पचन 31-34 को देखे। फिर यहवा की यहवानी भी है सुन ऐसे दिन आने वाले हैं जब मैं इसराइल को और यहुदा के घराने से नई वाचा बांदूंगा। वहां उस वाचा के समान न होगी जो मैंने उनके पुरुखों से उस समय बांदी थी जब मैं उनका हाथ पकड़ कर उन्हें मिस्रदेश से निकाल लाया क्योंकि यद्यभी मैं उनका पती था तो भी उन्होंने मेरी वह वाचा तोड़ रा ली परन्तु जो वाचा मैं उन दिनों के बाद इसराइल के घराने से बांदूंगा वहां यहा है मैं अपनी व्यवस्ता उनके मन में समाऊंगा औ और मैं उनका परमेश्र ठहरूंगा और वे मेरी प्रजा ठहरेंगे यहोवा की यहवानी है तब उन्हें फिर एक दूसरे से यह न कहना पड़ेगा कि यहोवा को जानो क्योंकि यहोवा की वानी यहा है छोटे से लेकर बड़े तक सब के सब मेरा गनान रखेंगे क्योंकि म मैं उनका अधर्मक्षमा करूँगा और उनका पाप फिर्स्मरन न करूँगा। परमेश्वर कहता है कि वह एक नई बाचा बांदेंगा। उसने इस्राइल के घराने के साथ पहली बाचा बांदी थी। वह तोड़ दी और वे परमेश्वर के वचन अनुसार उसमें नहीं चल सके। अतहा उसने पुनह एक नई उद्धार की वाचा अपने लोगों के साथ बांदने की प्रतिक ना की। इस्राइलियों ने पर्मेश्वर के सामने मन्नत मांगी थी कि वे पर्मेश्वर के वचन और उसकी आगना का पालन करेंगे पर्मेश्वर ने उनसे कहा था तुम मुझे छोड किसी और क्यो इस्वर करके न मानना तब इसराइल यूने कहा था कि निश्टे हम किसी अन्य इश्वर की उपासना नहीं करेंगे केवल तू ही हमारा परमेश्वर है तुझे छोड़ और कोई हमारा परमेश्वर नहीं है परन्तु वे इस वाचा का पालन नहीं कर सके संपुन गनान का सारांस दस आगनाव में इस प्रकार वढ़नी थे तू मुझे छोड़ दूसरों को इस्वर करके न मानना तू अपने लिए कोई मुर्ती बना कर उसको दंडवत न करना और न उसकी पूजा करना तू अपने परमेश्वर का नाम व्यर्थ न लिना वस्तु का लालच न करना इसके आगे इनको 613 प्रकार के उपनियों के रूप में विभाजित किया गया था जिसे उन्हें मानना था जैसे अपने बेटे और बेटियों से ये करना और ये नहीं करना और वैसे ही अपने सोंतेली माता से क्या करना और क्या नहीं करना इत्यानी परमेश्वर की आगना में उन्हें सभी अच्छे कार्यों को करने को कहा गया था और बुराई से दूर रहने को कहा गया था यहीं दस आगना है और उसके 613 विस्तृत उपनियम है जैसा कि संपूर्ण मनुष्य जाती में ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं जिसने संपूर्ण नियोमों, उपनियोमों का पालन किया हो इसलिए परमेश्वर ने मनुष्यों के पापों से उध्धार हेतु एक वैकल्पिक रास्ता अपनाया येश्व मसी के इस संसार में आने के बाद यह याजक की अपत बदल गया येश्व मसी ने हारुम के रिती अनुसार सब याजकों के पत को अपने उपर ले लिया उसने मिलाप वाले तंभू की बलिदान की प्रथाव को दूर किया जो लेवियों का अधिकार थी उसने अकेले स्वर्ग्य याजक की भूमी का निभाई वह इस संसार में हारुन के वंशच के रूप में नहीं आया परन्तु वह यहुदा के वंशच के रूप में इस संसार में आया जो राजाओं के वंशच का गोत्र है उसने अपने आप को बलिदान किया अपने बप्तिस्मा और कुरूस पर अपने लहू के बहाय जाने के द्वारा सारी मनुश्य जाती को उनके पापों से बचाया। उसने अपने आपको बलिदान होने के लिए दे दिया, जिसके द्वारा पापों की समस्या का समाधान हुआ। और उसने सम्पूर्ण मानुजाती के पापों को बप्तिस्मा के बलिदान और लहू के द्वारा धोडाला। उसने एक ही बार में सदा के लिए सारे पापों के लिए सिद्व अनन्थ बलिदान दिया। याजक ये पद के परिवर्तन के साथ व्यवस्ता में भी परिवर्तन हुआ उद्धार की बदली हुई व्यवस्ता कौन सी थी? येशु का एक अनन्त बलिदान प्रियमित्रो, पुराने नियम का याजक पद एक नियम में बदल गया पुराने नियम के समयों में महायाजक हारुम के वंस के लेवी घराने के होते थे वे ही इसराइलियों के पापों के प्रायश्टी थेतु बलिदान चड़ाते थे महायाजक परंपवित्रस्थान में प्रवेश करता था और दयाक के सिहासन के पास पसुओ का लहू लेकर जाता था केवल महायाजक ही परदे के उस पार अती पवित्रस्थान में जा सकते थे परंतु येशु मसी के आने से हारुम की रीति का याजग की अपद उसे सौंप दिया गया और येशु ने उस अनन्त याजग की अपद को अपने उपर ले लिया उसने अपने आपको बली कर उस अनन्त याजग की अपद की सिवा की वहाँ पाप बली के बच्छडे के उपर हाथ रखने के द्वारा अपने पाप को उस पर डाल देता था। तब यहाँ कहता था कि परमेश्वर मैंने पाप किया है। तब वहाँ उस पशुबली को भेट चड़ाकर उसके लहुको दया आसन के ऊपर साथ बार चिड़कता यदि हारुन महायाजक स्वयम सिध नहीं था तो आप सोच सकते हैं कि एक आम आदमी कितना और कैसे कमजोर है लेवी का पुत्र हारुन महायाजक भी पापी था इसलिए उसे अपने और अपने घराने के लिए पाप बली चड़ाना परता था यहवा परमेश्वर ने इर्मिया के अध्या 31 में कहता है मैं अपनी वाचा तोड़ दूँगा जो मैंने तुम लोगों से बांदी थी क्योंकि उसका पालन तुम लोगों ने नहीं किया इसलिए मैं उस वाचा को पूरा कर एक ऐसी उद्धार की वाचा दूँगा जिससे तुम्हारे पापों की ख्षमा हो सके मैं अब तुमसे अपनी आगनाओ की द्वारा नहीं परन्तु मैं तुम्हारा उद्धार पानी और आत्मा के सुव समाचार से करूँगा परमेश्वर ने हमी नई वाचा प्रदान की है जब समय पूरा हुआ तब येश्व मसी मनुष्य की समानता में होकर आया और अपने आपको कुरूज पर बलिदान कर हमारे पापों को हर लिया ताकि वो उस पर विश्वास करे और नास नहो उसने अपने बप्तिस्मा के द् सके क्योंकि व्यवस्ता से पाप की भैचान होती है परमेश्वर की इच्छा थी कि इसरायल इस बात को जाने कि वे पापी है और व्यवस्ता उन्हें बचा नहीं सकती उसने पानी और आत्मा के द्वारा उन्हें उत्थार की व्यवस्ता से बचाया उनके कर्मों के द्वार परमेशुर के असीमित प्रेम के कारण उसने हमें एक नई वाचा को दिया, जिसके द्वारा हम अपने पापों से इस संसार में येशु के बबतिस्मा और उसके लहु के द्वारा बचाये जा सके। अपने कर्मों की व्यवस्ता द्वारा नहीं बचाये गए, परन्तु अब हम उस धार्मिकता के द्वारा बचाये गए हैं, जो हमें येशु के पानी और लहु के द्वारा मिलती है। हम येशु मसी के पानी और लहु के द्वारा इस पर विश्वास करने से विशेस लोग बचाये जाते हैं। कृपा इस पर ध्वान पुरोग इचार करें। ये कोई माइने नहीं रखता कि आपका पास्टर कितना ग्नानी और विख्यात है। तो भी क्या वह येशु से महान है। हमारे पास कोई दूसरा विकल भी नहीं है। हम केवल मसी येशु के पानी और लहु के सूसमाचार से बचाये जा सकते हैं। केवल परमेश्वर की आगनाओ को मान लेने से नहीं क्योंकि याज्य के पत्तो बदल चुका है। और उसके साथ ही साथ उद्धार की नियम भी बदल चुके हैं। परमेश्वर के प्रेम की स्रेष्ट था। अपनी व्यक्तिकत सिक्साओं को ज्यादा महत्त लेते हैं। पर जैसा कि आप जानते हैं, सच्चा और परिपूर्ण विश्वास तभी मिलता है जब हम येश्व के उत्तम उधार पर विश्वास करते हैं। जो हमें पानी और आत्मा के सुसमाचार के द्वारा प्राप्त होता है। आज भी बहुत से लोग ये कहते हैं कि हमें हमारे मुल्प आप से एक शमा मिल चुकी है। परन्तु हमें प्रती दिन अपने पापों के लिए पश्चाताग करना है। बहुत तेरे यह विश्वास करने के पूराने नियम में दी गई आगना अनुसार जीवन व्यतित करता है। अब परिप्रून हैं। तब उसने अपनी व्यवस्ता को हटा दिया। क्योंकि हम अपने कर्मों के द्वारा कभी उध्धार नहीं पा सकते। येश्व मसी ने कहा कि वह हमें अपने पानी और आत्मा के सुसमाचार से बचा सकता है। उसने यह भी कहा कि मैं ही केवल तुम्हें तुम्हारे सभी पापों से बचा सकता हूँ। परमेशोर ने उत्पती की पुस्तक में स्वयम भविश्यवानी की थी। उत्पती अध्यायतीन बचित पंद्रा वह तेरे सिर को कुचल डालेगा और तु उसकी एडी को डसेगा। आदम और हवा के पापों में गिरने के पश्चात उन्होंने अंजीर के पत्तों से अपने लिए अंगरखे बनाकर उसे लपेट लिया। ताकि उनका नंगापन परमेश्वर के सामने ढख जाये। परन्तु परमेश्वर ने उन्हें पुकारा और उनकी लिए उसने चमड़े का अंगरखा बनाया जो उत्धार का प्रतिक है। उत्पति की पुस्तक में दो प्रकार के उत्धार के वस्त्रों के बारे में वताया गया है पहला जो अंजिर के वरुक्स के पत्ते से बनाया हुआ था और दूसरा जो चमड़े से बनाया गया था इसमें कौन आपकी समझ अनुसार उत्तम है निश्रित चमड़े का वस्त्र उत्तम है क्योंकि वह उस पसु की खाल से था जो मनुश्य को बचाने के हेतु बली चड़ाया गया था अंजीर के पत्तों का वस्त्र सिग्र ही मूर्जा जाता था जैसे कि आप जानते हैं कि अंजीर के पत्ते हाथ की पांच उंगलियों के समान दिखाई पड़ते हैं अतहा अंजीर के पत्तों के वस्त्र बनाने का अर्थ केवल अच्छे कर्म से पापों को छिपाने के बराबर ह यदि तुम अंजीर के पत्तों का अंगर खा पहिन कर बैठ जाओ तो वहां सिग्रही टुकडे टुकडे होकर फट जाएगा जब में एक बालत था तब में पत्ते की डाल से औजार बनाकर सिपाही का खेल खेलता था परन्तु में बड़ी सावधानी पूर्वक उन्हें पहिनता था फिर भी दिन के अंत होने तक वहां फट जाता था ठीक उसी तरह से मनुष्य जाती के कमजोर सरीर द्वारा पवित्री करण असंभव है परन्तु येश्य का बप्तिस्मा क्रूस पर उसका लहू और मृत्यू बहुत से पापियों के पापों के उधार के लिए उपयुक्त है जो परमेश्वर का प्रेम प्रगट करता है इस तरह परमेश्वर का प्रेम परमेश्वर की व्यवस्ता से सुरेश्ट है वे जिन्हें अभी भी परमेश्वर की व्यवस्ता पर विश्वास है आगनाव पर विश्वास करने वाले अपने कर्मों का रोज नया अंगरखा क्यों बनाते हैं क्योंकि वे नहीं जानते हैं कि उनके कर्म उन्हें धर्मी नहीं बना सकते जो लोग अपने लिए आज भी अंजिर के पत्तों से वस्तर बनाते हैं, वे व्यवस्ता के आधीन जी रहे हैं ये भढ़के हुए विश्वासी है, जिन्हें प्रती दिन अपना वस्तर बदलना पड़ता है उन्हें अपना नया वस्तर प्रती रविवार की दिन कलिश्य जाने के लिए बदलना पड़ता है प्रिय परमेश्वर, मैंने पिछले सब्ता बहुत पाप किये, परन्तु प्रभु मैं विश्वास करता हूँ, आपने मुझे कुरुस के द्वारा बचाया प्रभु कुरुपा करके मेरे पापो को येश्व के लहु के द्वारा धो दीजी, वे तुरंधी नई वस्तु से ततकाल वस्तर बना कर देते हैं ओ, परमेश्वर की महिमा हो, हाललुया परन्तु वे फिर से एक नया वस्तर अपने घर पर सिल लेते हैं क्यों? क्योंकि उनका पुराना अंगरखा फट चुका है प्रिय प्रभु, मैंने पिछले तीन दीनों में बहुत पाप किये हैं कुरुपा मुझ पर दया कीजिए वे पश्चत आप की द्वारा नए नए अंगरखे बना कर बार बार पहनते हैं सुरुवात में वह अंगरखा काफी दीनों तक चलता है उसके बाद नए जोड़े की उन्हें प्रती दीन जरूरत पड़ती है मानो, जैसा वे बिना व्यवस्ता के जी रहे हो उन्हें खुद पर भी लज्जा आती है ओ प्रभु, यह तो बहुती सर्मनाख है ओ प्रभु, मैंने फिर से पाप किया है वे फिर से पश्रताप का एक और अंगरखा बनाते हैं अरे प्रभु, यह तो बहुती कटिन है आज फिर अंजिर के पत्तों से अंगरखा बनाना है वे कठोर परिस्रम करके एक नया जोड़ा बनाते है जब कभी ऐसे लोग इस्वर की दोहाई देते हैं, तो यहां केवल उनके पापों के कबूल करने के मकसद से होता है वे अपने होटों से दबा कर प्रभू की दोहाई देते हैं प्रभू और प्रते दिन एक नया अंगर्खा बनाते हैं परिणाम यह होता है कि वे ऐसा करके क्या ठक जाते हैं वर्स में एक बार दो बार वे पहालों पर उप्वास करने जाते हैं और वे अधिक मजबूत वस्तर बनाने का प्रयास करते हैं वे इस तरह कुछ कहते हैं प्रभू मेरा पाप धो दीजी मुझे नया मनुष्य बनाईए मैं आप पर विश्वास करता हूं वे सोचते हैं कि रोज की प्रातना सबसे उत्तम होती है इसलिए वे दिन को सोते हैं और जैसे ही अंधेरा होता है वे पहाडों पर मानो लटक जाते हैं या किसी अंधेरी गुफा में चले जाते हैं और फिर इस प्रकार परमेश्वर से प्रातना करते हैं हे प्रभू मैं विश्वास करता हूं मैं खेदित वह टूटा हुआ मन के साथ आपके पास आता हूं वे चिल्ला कर दुआ करते हैं कि मैं विश्वास करता हूं इस तरह के एक विशेश टिकाव वस्तर बनाते हैं परंतु जल्द ही वह भी मुर्जा जाता है कितना सक्ती वर्दक होता है जब पहाडों से प्रात्ना कर निचे आते हैं मानो जैसे तरो ताजा वह बारिस की उन बुंदों के समान जो पेड़ पौध है वह फुलों में ताजगी भर देता है वैसा ही वे अपने आत्मा में परमेश्वर की सामर से भरा हुआ मैसूस करते हैं यहां तक कि वे पहाडों की आबो हवा से खुद को ज्यादा पवित्र माते हैं वे दुनिया को एक नया वस्तर धारन की हुए दिखते हैं लेकिन जल्द ही जब वे अपने घरों वा कलिश्या में जाते हैं और पुन्ह जीवन जिना आरभ करते हैं तब यह अंगरखा गंदा वह उतारने के योग्य हो जाता है उनके दोस्त उन्हें पुझते हैं तुम कहां थे? वाकई में कुछ दिनों के लिए बाहर गया था तुम ऐसे दिख रहे हो जैसे तुमने अपना वजन घटाया है वाकई? हाँ, परंतु यह एक अलग ही कहानी है परंतु वे सीधे आराधना ले में जाकर कुछ इस तरह प्रातना करते हैं मैं फिर कभी किसी आुरत को कुद्रश्टी से नहीं देखूंगा मैं कभी भी जूट नहीं बोलूँगा मैं अपनी पड़ो सी कि किसी वस्तुुका लालच नहीं करूंगा मैं दुसरों से प्रेम करूँगा परउंटु जैसे ही वे किसी सुन्दर और चहरेली बदन वाली महिला को देखते हैं वैसे ही उनकी धार्मिक तक खत्म हो जाती है और उनके मन में हवस समा जाती है तदू परांथ वे फिर ऐसा कहते हैं देखा सकर्ट कितना छोटा है सकर्ट दिनों दिन छोटे होते जा रहा है मुझे उन जांगों पर फिर ध्यान देना चाहिए ऐसा नहीं ओ प्रभू मैंने फिर पाप किया है व्यवस्ता के आदिन जीने वाले अपने को ज्यादा धर्मी बताते है परन्तु आप जानते हैं कि उन्हें हर रोज नया अंगर्खा बनाना पड़ता है व्यवस्ता के आदिन जीने वाले की आस्था अंजिर के पत्तों के बने वस्तर पर होती है जो एक गलत आस्था है बहुत से लोग पूरी कोशिश करते हैं कि परमेश्वर की उस व्यवस्ता के आदिन जीए वे पहाड़ों पर अपने फेफडों से ज्यादा हवा फैंकते हैं ताकि उनकी हवाओं में ज्यादा धार्मिक तचलके व्यवस्ता के आदिन जीने वाले बहुत ही बनावटी किस्म के चहरे को प्रस्तूत करते हैं जब वे आराधना आदि का संचालन करते हैं हे स्वर्ग्य पिता हमने पीछले सप्ता गुना किया है कुरुपा हम पर दया कर वे आशू के साथ सुरू करते हैं तब पूरी कलिशय भी उनका अनुसरन करते हैं व्यवस्ता के आदिन जीने वाले कलिशय में प्रात्ना सभा की अगुवाई करते समय बहुत ही प्रभावसाली रूप से विन्यास प्रस्तूस करते हैं जैसे हे पवित्र पिता हमें क्षमा किजिए हमने बीते सप्ता पाप किये हैं वे आंसू के साथ भावुक हो जाते हैं और उनके साथ पूरी कलिशय भी ऐसा करती है वे अपने बारे में ऐसा सोचते हैं कि उन्होंने अपना काफी समय पहाडों पर उत्वास और प्रात्ना में व्यतित किया है अतह उनकी आवाज में काफी धार्मिक्ता चलकती है परन्तु उनका विश्वास केवल कर्मों की व्यवस्ता पर होने की वज़े से प्रात्ना खत्म होने के पुर्व ही उनके रिदय कटुता और पाप से भर जाते हैं जब लोग फिर से अंजिर के पत्तों से नया वस्तर बनाते हैं वह किवल दो या तीन माहा तक टिकता है तब जल्द ही वे नया अंगर का बनाते हैं वह भी जल्द मूर्जावा सुख जाता है तब वे नया अंगर का बनाकर अपने जूठी धार्मिक्ता को चुपाते हैं ऐसे ही हालत व्यवस्ता के आधिन जीने वालों का होता है उन्हें अपने उध्धार को बचाये रखने के लिए बार-बार अंजीर के पत्तों से वस्तर सिलना पड़ता है व्यवस्ता के आधिन लोगों का विश्वास अंजीर के पत्तों के सद्रश्य होता है वे हमेशा आपको कहते हैं तुम ने पिछले सप्ता जो पाप किये हैं क्यों उसकी ख्षमात हेतु तुम्हें पश्रताप करना जरूरी है वे आपके उपर जोरो से चिला कर पश्रताप हेतु डबाव डालते हैं व्यवस्ता के आधिन जीने वाला एक व्यक्ती अच्छी तरह से अपनी आवास को पवित्र होने का नमुना पेश करता है जैसे हे प्रभू मैं व्यवस्ता के अनुरूप जी नहीं सकता मुझे ख्षमा करें मैं आपके वाईदे को पूरा नहीं कर सकता खुद बदल रहे हैं वे परमेश्वर के सनमुक विद्रोही बनते जा रहा है क्या परमेश्वर ने व्यवस्था को हटाया? क्योंकि पापों से छुटकारा देने में उसका कोई उप्योग नहीं रहे गया था सुदाल बे नामक एक युवक था सन 1950 में कोरियन यूद के समय कुछ कम्यूनिस्ट सैनिकों ने उन्हें सब्द के दिन आंगन को जाड़ू लगाने का आदेश दिया उन्होंने उसकी धार्मिकता को परक ने वहां उसे कम्यूनिस्ट बनाने के उद्देश्य से ऐसा किया परन्तो इस धार्मिक युवक ने ऐसा करने से इंकार कर दिया वे लगातार उसे जोर देते रहे परन्तो उसने ऐसा करने से साफ इंकार कर दिया अंत में सैनिकों से उसे पेड से बांदिया और बंदुक उसके माथय पर टिका कर उसे कहा तुम क्या चाहते हो आंगन में जाड़ो लगाना या फिर मरना जब उस पर निर्णे लेने का दबाव डाला गया तब उसने कहा मैं सब्त के दिन काम करने के बजाए मरना पसंद करूगा तुमने अपना फैसला कर लिया है और हम तुम्हारे चुनाव का आधर करते हैं और उन्होंने उसे मार डाला बाद में कलिस्या के अगवो ने उसकी मृत्यू परान धर्म के प्रती उसके अटल विश्वास और होसले के लिए उसे डिकन पत की उपाधी से नवाजा उसका अटल विश्वास और होसला उसके धर्म के प्रती उसके मजबूत इरादे को बावजुद उसका धार्मिक विश्वास भ्रमिक था क्यों न उसे उन सैनिकों की आगना मानकर आंगन की सफाई कर उन्हें समाचार का प्रचार करना चाहिए क्यों अपनी धिकाई के कारण उसे अपनी जान गवानी पड़ी क्या परमेश्वर सब्टक के दिन काम न करने पर उसकी प्रसंसा करता नहीं, हमें आत्मिक जीवन में आगे जरूर बढ़ना चाहिए परमेश्वर के सामने हमारे कर्म नहीं परंतु हमारा विश्वास महत्वपुन है कलिस्या के अगवे सुदाल जैसे लोगों से आनंद मानना चाहते हैं ताकि वे अपने संस्ता के कठोर नियमों के पालनार्थ अपने पाखंड को सद्दो की वब फरिश्यों जैसा दिखा सके जिन्होंने येश्व का भी विरोत किया था विदिवाद से ऐसा कुछ भी नहीं है जो हम सीख सके परंतु हमें आत्मिक जीवन के बारे में सीखना चाहिए हमें विचार करना चाहिए कि क्यों येश्व को बब्तिस्मा लेनी की और कुरूस पर लहू बहाने की जरुरत पड़ी और साथ ही साथ हमें पानी और आत्मा के सू समाचार के सोभाव पर विचार करना चाहिए. हमें पहले उप्रक्त प्रस्णों के उतर ढूंडने चाहिए. तब हमें पूरे संसार में उसकी सू समाचार को पहलाना ताकि वे नया जिन मुपा सके. हमें अपने जीवन को आत्मिक क के लिए समर्पित करना चाहिए यदि कोई प्रचारक आप से कहता है कि तुम्हें भी सुदालबे की तरह बनना है और सब्द का पालन करना है तो वह आपको किवल रविवार की आराधना है तुम निमंत्रन दे रहा है यहां एक और गटना है जो सायद आपके अंतकरण को प्र रविवार को भी काम करने हेतु मजबूर करते थे वहां सनिवार को ही रात्री में बाहर काम करके चली जाती थी ताकि परिवार की लोगों को रविवार को कोई तकलीफ न हो वहां चंद्रमा की रोशनी में रात्री में कार्य कर लेती थी और रविवार को कलिश्य जाया करत सच्चा विश्वास तभी जागता है जब कोई व्यक्ति नया जिन में प्राप्त करता है क्या आप व्यवस्था के आदिन जीकर अपने पापों से बज सकते हैं? नहीं, मेरा मतलब यहां कत्ता ही नहीं है कि आप व्यवस्था को नजर अंदास कर दे परन्तु हम सब यहां जानते हैं कि मानो ताके नाते यहां कटिन है कि सभी नियमों वो अपनियमों का पालन पूरा किया जा सके याकुब दोदस में लिखे हैं कि क्योंकि जो कोई सारी व्यवस्था का पालन करता है परन्तु एक ही बात में चुक जाए तो वहां सब बातों में दोसी ठेरा इसलिए पहले यह सोचना है कि आप पानी और आत्मा के सुसमाचार के द्वारा कैसे नया जन्म प्राप्त कर सकते हैं तब आप किसी एक कलिस्या में जाएए वहां आप वहां सुसमाचार सुनेंगे नया जन्म पाने के बाद आप एक धर्मी जीवन को जी सकेंगे तब प्रभु येश्व आपको उकारे तो आप उसके सामने आनंद पूर्वग जा सकते हैं किसी गलत कलिस्या में जाकर अपना किम्ती समय बर्बाद न करें गलत तरह से दान देने के द्वारा आप अपना पैसा व्यर्थ कर रहे हैं जूठे नभी आपको नरग जाने से बचा नहीं सकते अतहा सर्व प्रतम पानी वह आत्मा के सुप संदेश को सुने वह नए जन्मा के भागीदार बने क्यों येशु इस संसार में आया उन कारणों के बारे में सोच विचार करें यदि हमने आगनाओं के पालन करने से स्वर्ग राजी में प्रवेस कर लिया होता तो येशु को इस संसार में आने की क्या जरूरत थी उसके आने के बाद से याजुक की इपत बदल गया व्यवस्ता वह उसके नियम भुद काल की चीज बन गए इससे पुर्व की हम उधार पाए हमारा सोचना था कि हम व्यवस्ता के पालन से बच जाएंगे परन्तु यह सच्चे विश्वास की पैचान नहीं है येश्व ने अपने प्रेम के द्वारा हमें संसार के सब पापों से बचाया येश्व ने अपने प्रेम से, अपने बबतिस्मा के पानी से, अपने लहू और आत्मा से हमें बचाया है उसने यर्दन नदी में बब्तिस्मा लेने के द्वारा हमारे उध्धार को परिपूना किया और उसके क्रूस पर लहू बहाने के द्वारा हमें पुनरुथान में सम्भव हुआ परमेश्वर ने पूरानी व्यवस्था वह नियमों को दूर हटा दिया क्योंकि अब उनकी कोई उप्योगिता नहीं थी इसलिए कि व्यवस्था ने किसी बात को सिध नहीं किया और उसके स्तान पर ऐसी कोई उत्तमासा रखी गई है जिसके द्वारा हम विश्वास के समीब जा सकते हैं और इसलिए कि मसी की नियुक्ती बिना सपत नहीं हुई, येशु ने प्रतिगना लेते वह अपने बप्तिस्मा और लहु के द्वारा हमें अपने सारे पापों से छुड़ा दिया, व्यवस्ता के आधेन सुध होना व्यर्त मृत्यु है, केवल पानी वह आत्मा के सु समाचा पर विस्वास करना ही सच्चा फल्दाई विस्वास है, हमारे पास फल्दाई विस्वास होना चाहिए, आप सोचते हैं कि आपके प्राण और आत्मा के लिए क्या अच्छा है, क्या यह अच्छा होगा कि आप लगातार कलिश्या जाए, वह व्यवस्ता के आधीन जीवन ज जहां पानी वह आत्मा के नया जन्म का सुसमाचार का प्रचार हो, ताकि आपका नया जन्म हो सके। कौन सा प्रचारक वह कौन सी कलिस्य आपके लिए फाइदे और आपके प्रान वह आत्मा के लिए फाइदे मन्ध होगा? क्या आप इस बारें में विचार करें और वही चुने जो आपकी आत्मा के लिए अच्छा हो? परमेश्वर आपके आत्मा की रक्षा उस प्रचारक के द्वारा करता है जिसके पास पानी वह आत्मा के वचन का सुसमाचार है प्रत्यक जन अपनी आत्मा की जिम्मेदारी स्वयम ले एक सच्चाव बुद्धिमान विस्वासी वही है जो परमेश्वर के वचन द्वारा अपनी आत्मा को सौपता हो क्या लेवी के वंसत सपत के द्वारा याजग बनते थे? नहीं, किवल येश्व सपत के द्वारा याजग बना इबरानियों अधियाई 7 वचन 20 और 21 में इस प्रकार लिखा है मसी की नियुक्ती बिना सपत नहीं हुई क्योंकि वे तो बिना सपत याजक ठहराए पर यह सपत के साथ उसकी और से नियुक्त किया गया जिसके उसके विशे में कहा प्रभु ने सपत खाई और वहां उससे फिर न पचताएगा कि तू युगानुयूग याजक है बजन सहिता अधियाई 110 वचन 4 इस प्रकार कहता है यह वाने सपत खाई और न पचताएगा तू मल्की सेदेख की रीती पर सरवदा याजक है प्रभु ने हमसे प्रतिगना की कि उसने हमसे वाचा बांदी और उसे लिखित सब्दों के द्वारा प्रगट किया इस प्रकार मल्की सेदेख मैं मल्की सेदेख की रीती पर सरवदा के लिए याजक हूँ मलकी सेदिक धर्म का राजा और शांती का राजकुमार और सरवदा के लिए याजक था मैं मलकी सेदिक की रीति पर सरवदा के लिए याजक हूँ तुम्हारे उध्धार केहेतू येश्वी संसार में आया और वह एक उत्तम वाचा का जामी ठेरा जैसे कि इबरानियोक अध्याई 7 वचन 22 में लिखा है उसने बकरो और बैलो के लहू के बदले अपने आपको कुरूस पर चड़ा कर बलिदान किया उसने अपने बप्तिस्मा और कुरूस पर लहू बहाए जाने के द्वारा हमारे पापो को धोडाला पुराने नियन के समय में जब महायाजक मरता था तो उसके स्थान पर उसके पुत्र उस याजक के पत को जब वे तिस वर्स के होते थे आगे बढ़ाते थे और जब वह बुड़ा होता था तो उसके पुत्र जो तीस वर्स के होते थे और उसे वह पद सौंप दिया जाता था महायाजकों के बहुत से वंसज थे इसलिए दाउद ने एक धाचा बनाया कि जिसमें वे सभी याजकों के दल के अनुसार बारी बारी से सिवा करते थे हारुन ने वंसज सब यादक पर नियूक्त होते थे उन्हें अधिकार और जिग्मेदारी थी कि वे अपनी याजक के पत का निर्वहा करे जैसे लुका अपने सूसमाचार में कहता है अभिया के दल में जकरिया नाम का एक याजक था और जब वह अपने दल की पारी पर परमेशवर के सामने याजक का काम करता था हारुन महायाजक के वंसज कमजोर और अपूर्ण थे जब एक महायाजक की मृत्ती हो जाती है तब क्या होता है उसके पुत्र उसके स्तान पर महायाजक का पद ले लेता है परंतु इस प्रकार के बलिदानों से मनुष्य जाती का उध्धार कभी नहीं हो सकता था मनुष्य के माध्यम से विश्वास कभी भी सिद्ध नहीं हो सकता नयनियम के समय में जब येश्य संसार में आए उसे हमेशा बलिदान चड़ाने की आवशक्ता नहीं हुई क्योंकि वे हमेशा के लिए जीवित है उसने अपने बप्तिस्मा के द्वारा हमारे सारे पापों को अपने उपर ले लिया उसने अपने आप को बलिदान किया और जो उस पर विश्वास करते हैं उन्हें पाप से पूरी रिती से मुक्त करने के लिए कुरूस पर चड़ाया गया। अब वह जीवित है और हमारे लिए गवा होकर परमेश्वर पिता के दाइने हाथ बिराजमान है। हे पिता ये अभी भी आपुना है परन्तु इन्होंने मुझ पर विश्वास किया है। और तब हमारे सारे पापों के लिए कुरूस पर अपना लहु बहा दिया। इबरानियों की पत्री अध्याई 10 वचन 18 में लिखा है। जब इनके एक शमा हो गई है तो फिर पाप का बलिदान नहीं रहा। येश्व जगत के अंत तक हमारे उध्धार की गवाही है। क्या आपका पानी और आत्मा से नया जिन में हुआ है। इबरानियों की पत्री अध्याई 7 वचन 26 में लिखा है। सो ऐसा महायाजक हमारे युग्य था जो पवीत्र और निस्कपट और निर्मल और पाप्यों से अलग और स्वर्ग से भी उचा किया हुआ हो। इबरानियों अध्याई 7 वचन 28 में लिखा है। व्यवस्था तो निर्बल मनुश्य को महायाजक नियुक्त करती है। परन्तु उस सपत का वचन जो व्यवस्था के बाद खाई गई उस पत्रों को नियुक्त करता है जो युगान युक्त के लिए सीध किया गया है। जो मैं आपसे कहना चाहता हूँ वो यह है कि येशु मसी जो निर्दोस है उसने हमारे पापों को एक बार और हमेशा के लिए अपने बप्तिस मा के पानी और कुरूस पर अपने लहुक के द्वारा धो दिया है। उसने हमारे सारे पापों से हमें व्यवस्ता के कारियों से नहीं बचाया लेकिन हमारे सारे पापों को उठा लिया और हमेशा के लिए उनका दंड चुका दिया। येशु मसी अनन्त स्वर्गी महाजाजक है। येशु अपने बप्तिस्मा और कुरूस पर बहाए लहुक के द्वारा हमारा अनन्त उन्धार करता बन गया है। हमें संपुन रूप से अपने विश्वास को समझना है। येशु पर विश्वास करने का क्या मतलब है। येशु के बप्तिस्मा और कुरूस पर उसकी मृत्यू पर विश्वास करना। हमें यह सोचना है कि हम कैसे सही रिती से प्रभू पर विश्वास करें और अपने विश्वास को दूरस्त रखें। हम किस तरह से येशु पर सही और उचित विश्वास करें। हम येशु पर उसके बब्तिस्मा के सुसमाचार और उसके कुरूस पर बहाय लहू पर विश्वास करने के द्वारा सही और उचित विश्वास कर सकते हैं। उचित और सही विश्वास यह है कि हम येशु के कार्यों और उसके बब्तिस्मा और लहू पर यकिन करें। बीना हमारी गलत ठार्नाओं को उससे अलग रखते हुए। क्या आप यकिन करते हैं कि यह सत्य है? आपकी आत्मिक दसा कैसी है? क्या आप अपने कर्मों पर ज्यादा यकिन करते हैं? बहुत ज्यादा समय नहीं हुआ है, मुझे ये शुपर विश्वास करते हुए। परन्तु मैंने व्यवस्ता के आधीन लोगों के कारण दस वरसों तक काफी दुख उठाया। अतह मैं उस प्रकार के जीवन से ठक चुका था। मैं अपने आपको उस जीवन से जोड़ कर या करना भी नहीं चाहता। मेरी पत्नी अभी यहां पर बैटी है। वह अच्छी तरह से वाकिफ है कि कितनी भयानक दसा थी। रविवार के दिन में कहता था हनी आओ हम आज आनन्द मनाए। परन्तु आज रविवार है। वह रविवार को कपड़े नहीं दोती थी। एक बा मैं आज भी उन दिनों को याद करता हूँ। प्रियमित्रो येशु पर सही रूप से विश्वास तभी किया जा सकता है जब हमने उसके बलिदान को जो उसने हमारे पापों के हितों उसके बप्तिस्मा और कुरुस पर लहु बहाय जाने के द्वारा प्राप्त हुआ। सही बप्तिस्मा और उसके लहु पर विश्वास करना ही सही विश्वास है। यहाँ एक बहुत ही सरल उपाय है। हमें बाइबल को गंबिरता से देखना है और उसके सुसमाचार पर विश्वास करना है। हमें उस पर सही रूप से विश्वास करना है। धनिवाद प्रभुज मैं अब देखता हूँ कि यह मेरी कोशिशों के द्वारा नहीं हुआ क्योंकि व्यवस्ता के द्वारा पात की पहचान होती है अब मैं सब कुछ समझ चुका मैं सोचता था कि व्यवस्ता अच्छी है क्योंकि यह परमेश्वर की आगना है मैंने इसके अनुरूप जीने की पूरी कोशिस की मैं पूरी निष्टा के साथ अब भी करता हूँ परंतु अब मैं देखता हूँ कि मैं गलत था कि मैं व्यवस्था को पूर्ण रूप से पालन कर सकता हूँ परंतु मैं कभी भी परमेश्वर की आजनाओ का पालन नहीं कर सकता मैं अब मैसूस करता हूँ कि मेरा रिदे पाप और बुराई उसे भरा है अब मैं समझ गया कि व्यवस्था हमें पाप की पैचान हेतु दी गई थी अरे धनेवाद प्रभुजी मैं आपकी इच्छा को समझ सका और पूरा प्रयास किया कि व्यवस्था का पालन कर सकूँ पर वह मेरे लिए विद्रो करने के बराबर था मैंने पश्चाताप किया कि येश्व ने मेरे लिए पानी से बप्तिसमा लिया वक्रूस पर अपना लहु बहाया मेरे उद्धार है तु यही अब मैं विश्वास करता हूँ आपको सपस्ट और सुद्ध रूप से विश्वास करना है आपको इस्वर के लिखित वचनों पर विश्वास करना है यही एक मात्र तरीका है जिससे आप पूर्ण रूप से नया जीवन प्राप कर सकते हैं येश्व में विश्वास करना क्या है क्या यह ऐसा है कि एक समय की अवधी के बाद कुछ बाते पुरा करना है क्या हमारा विश्वास एक धर्मक के जैसा है जो हमें कार्य पर आधार रखता है लोगों ने अनेक इस्वरों को बनाया है और उन्होंने उन इस्वरों के लिए उची धर्मों को भी बनाया है धर्म एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा लोग लक्षे तक पहुँचने का कार्य करते है मनुश्य अच्छे कारियों के कुछ पाने के इच्छा रखता है तब विश्वास क्या है? इसका अर्थ है परमेश्वन में विश्वास करना और उसकी और देखना है हम येश्यु के उध्धार की और देखते हैं और इन आशिशों के लिए उसका धनेवाद करते हैं यदि सच्चा विश्वास है विश्वास और धर्म में यही अंतर है एक बार जब आप इन दोनों के बीच में अंतर की पैचान कर लेते हैं तो आपके सो प्रतिसत विश्वास की समझ हो जाती है धर्म विग्णानिक जिनका जन्म अभी तक नहीं हुआ है वे बताते हैं कि हमें विश्वास करना चाहिए और भक्ति पूर्ण जीवन जीना चाहिए क्या कोई भक्ति द्वारा धर्म में गहरा विश्वास करने के द्वारा सच्च मुझ सच्चा विश्वासी और निष्टावार हो सकता है बेश्रक हमें अच्छा बनना है हम जो नया जिन्म पाये हुए हैं उनकी अपेक साथ कौन भक्ति पूर्ण जीवन की और आगे बढ़ सकता है परंतु तथ्य यहा है कि वे पापियों को बता रहे हैं एक सामान्य पापी मनुष्य के अंदर बारा प्रकार की पाप होते हैं ऐसे में कैसे वह भक्ति पूर्ण जीवन जी सकता है निष्टित रूप से उसे क्या करना है उसका मन पूरी तरह से समझ सकता है परंतु उसका रिदय इस कार्य को नहीं कर सकता जब एक पापी कलिशा के बाहर कदम रखता है भक्ति पूर्ण जीवन जीना उसके लिए केवल एक सिध्धान बन जाता है और उसकी स्वाभाविक प्रवरूती उसे पाप की और ले जाती है इसलिए हमें अपने रिदयों में नीनाई करना है चाहे हम व्यवस्ता के द्वारा जी रहे हो या येशू के बप्तिस्मा और उसके क्रूस पर बराए गए लहु में विश्वास करने के द्वारा एवं स्वर्ग राजय के अनंत महायाजक के ओपर विश्वास करने के द्वारा बचाये गए हो। स्मरान रखे कि येशु उन लोगों का सच्चा महायाजक है जो उस पर विश्वास करते हैं। आईए हम सब सच्ची मुक्ती येशु के बप्तिस्मा और उसके कुरूस पर बहाये गए लहु को जानने और विश्वास करने के द्वारा बच्चा है। जब आप सच्मुच नया जन्म लेते हैं आपको दुनिया के आने वाले अंत से भईबीत नहीं होना है। कोरिया में अनिक मसीयों ने दावा किया कि 28 अक्तुबर 1992 में दुनिया का अंत हो जाएगा। वे कहते हैं यह क्या ही असांत और निरस दिन होगा। परन्तु अंत में उनके सारे दावे गलत हो गए। सचमुच नया जन्म पाए हुए लोग भक्ती भाव से जीते हैं। वे अंतिमक्षण तक सूसमाचार फैलाते रहते हैं। जब कभी दुनिया का अंत आएगा हम सबको पानी और आत्मा के सूसमाचार का प्रचार करना है। जब दुलहा आएगा, तब दुलहिन जिसने सचमुच पानी और आत्मा से नया जन्म लिया है, वे महा आनंद के साथ उससे मिल सकती है। और कहेंगी, ओ, आखिरकार आप आगए, मेरी दे अभी भी बहुत अपून है, परन्तु आप मुझे प्रेम करते हैं, और मुझे मेरे सारे पापों से बचा लिया है, अतह अब मेरे रिदे में पाप नहीं है, आपका धनिवाद प्रभू, आप मेरे उध्धार करता है। येशु सब धर्मियों के लिए आत्मिक दुलखा है, उसने विवाद का स्तान ले लिया, क्योंकि दुलहन से दुलहा प्रेम करता है, किसी दूसरी तरह से नहीं, मैं जानता हूँ कि यह कुछ समय में होने वाला है, उसी तरह इस दुनिया में, परन्तु स्वर्ग में यह द प्रेम के और उधार देने के आधार पर किसी भी दुलहन की परवा न करते हुए, विवा हे तुचुने का, इस तरह विवा को स्वर्ग में बनाया गया है, दुलहा अपनी दुलहन के बारे में सब कुछ जानता है, क्योंकि उसकी प्रियत दुलिन पापी थी, वह उस पर द वहाँ पर बहुत से लेवी जो हारुन के वनसच थे, यह कारी करते थे, सचमुझ पूराने नियम के बलिदानों का मुख्य चरिक्र कोई और नहीं, लेकिन येशु ही है, इसलिए जब सही चीज पर दुनिया में आई, तब उसकी परचाई पर क्या हुआ? परचाई बात के लिए बची हुई थी, जब येशु इस दुनिया में आया, तब कभी भी उसने हारुन के समान बलिदान नहीं चड़ाया, उसने बप्तिस्मा लेने के द्वारा और पापियों के उध्धार के लिए लहु बहा कर अपने आपको मनुष्य जाती के लिए दे दिया, उसने क्र पॉस्ट रूप से प्रायश्रिक नहीं किया, युहना अध्याय 14 वचन 6 में लिखा है, मार्ग सत्य और जीवन में हो, येशु इस दुनिया में आये और बप्तिस्मा तथा उनकी मृत्यू और उसके प्रुरुथान के द्वारा हमें बचा लिया है, पुरान नियम येशु पुराने नियम के माहा याजक की भाति कभी भी बलिदान नहीं चड़ाया, उसने एक अच्छे याजक एवं अनन्त स्वर्ग्य याजक जैसे सेवा की, क्योंकि इस संसार के लोग जन्म से ही पापी है, वे पापी बन गए और वे कभी भी परमेश्वर की व्यवस्था के द दूसरी वाचा है, दूसरी वाचा हमसे मांग करती है कि हम पानी और आत्मा के सुसमाचार पर विस्वास करें, प्रबु हमारे भलाए के कारियों को करने के लिए नहीं कहता, वो हमें नहीं कहता कि हम उध्धार पाने के लिए कैसा जीवन जीए, वो हमसे कहते है कि हम केवल उसके पुत्र के द्वारा उध्धार में विश्वास करे। वह हमसे कहते हैं कि हम उसके वप्तिस्मा और कुरूस पर बहाए गए लहु में सबसे बढ़कर विश्वास करें और हमें हाँ करना है। बाइबल में यहुदा का घराना राज की घराना था। सुलेमान तक इजराईल के सभी राजा यहुदा के घराने के थे। राज्य के बटवारे के बाद भी यहुदा के घरानों ने राज्य के दक्षिनी भाग में 586 इस्विशन पुरुव में इसके अंत तक सिहासन पर अपना कबजा जमाय रखा। इस प्रकार यहुदा के लोग इस्राइल के लिए खड़े होते थे लेवी के घराने के लोग याजग थे इस्राइल के प्रतिय गोत्र के पास अलग-अलग कार्य थे परमेश्वर ने यहुदा के गोत्र से प्रतिग ना की थी कि येश्व उनके वंस से आएगा उसने यहुदा के गोत्र से कुरुस पर अपनी मृत्यू और अपने पुनरुथान के द्वारा पूरा किया जो मनुष्य जाती का उत्हार है मनुष्य जाती के पाप पश्यताप के द्वारा नहीं दोय जा सकते क्या मनुष्य जाती का पाप पश्यताप के द्वारा दोया जाता नहीं यर्मिया अध्याय सत्रा वच्छन एक में लिखा गया है कि प्रत्यक मनुश्य का पाप दो स्थानों पर अंकित किया गया है यहुदा का पाप लोहे की टांकी और हीरे की नोग से लिखा हुआ है वहां उनके रदे रूपी पटिया और उनकी वेदियों के सिंगों पर भी खुदा हुआ है हमारे पाप हमारे रिदे रूपी पटिया पर लिखे हुए है इसी से हम जानते हैं कि हम पापी है येशु में विश्वास में आने से पहले वह नहीं जानता था कि वह पापी था क्यों? क्योंकि परमेश्वर की व्यवस्था उसके रदे में ही नहीं थी इसलिए जब कोई येशु पर विश्वास करता है वह मैसुस करता है कि परमेश्वर के सामने वह पापी है कुछ लोग येशु में विश्वास में आने के 10 साल बाद महसूस करते हैं कि वे पापी है हे प्रियर मैं पापी हूँ मैंने सोचा था कि मैं बचाया गया परंतु जैसे भी हाँ मैं आज भी पापी हूँ यह अनुभुती उस दिन आती है जब हम अपने आपको वास्तों में वैसा ही देखते हैं वे 10 वर्ष से प्रसमे थे परंतु अचानक शत्य को देखते हैं क्या आप जानते हैं क्यों वह अनुभुती होती है क्योंकि अन्त तह उनके वास्तविक पाप और अपराद परमेश्वर की व्यवस्ता के त्वारा प्रकट होते हैं ऐसा मनुस्य बिना नया जन्म पाए 10 वर्ष से ये शुपर विश्वास रखे हुए है क्योंकि पापी अपने पाप को अपने हाथ से मिटा नहीं सकता इसलिए परमेश्वर के सन्मुक पापी बना रहता है कुछ 5 वर्ष तक तथा कुछ 10 वर्षों में इस अनुभूती तक पहुंच जाते हैं और कुछ 30 साल बाग कुछ 50 साल और कुछ लोग तो सच्चाई की अनुभूती में अंत तक नहीं पहुंचते प्रिय परमेश्वर मैं मेरे मन से आगनाओ के सामने अच्छा बन सकता था मैं व्यवस्था का अच्छी रिती से पालन करने में विश्वास करता था लेकिन अब महसूस करता हूँ कि मैं प्रति दिन पाप करता था जैसे कि प्रियरित पावलुस कहता है रोमियों की पत्री अध्याय साथ वचन नौ तो आपके सारे पाप प्रगट हो जाते हैं आश्चरियर मैं वही पाप हूँ जो तुम ने किये हैं परन्तु मैंने दो बर्स पहले तुम्हारे लिए इसकी किमत चुका दी है क्यों आप अचानक अपने आपको फिर से प्रगट कर रहे हो तुम क्यों नहीं चले गए ओ बुरा मत मानो मैं तुम्हारे मन में लिखा हुआ हूँ आप जो भी सोचे लेकिन आप अभी भी पापी है नहीं नहीं इसलिए पापी दो वर्स पहले किये हुए अपने पापों का पश्चताब फिर से करता है किरुप्या मुझे माफ किजिए प्रभुजी मैं अभी भी सताया जा रहा हूँ और पाप मैंने दो वर्स पहले किये थे मैंने अपने पापों का पश्चताब किया था लेकिन अब भी पाप मेरे साथ है क्रुपया मुझे मेरे पापों के लिए एक शमा कीजिए परन्तु क्या यह पाप पश्चाताप करने से चला जाता है क्योंकि लोगों के पाप उनके मनों में अंकित है वे पानी और आत्मा के सू समाचार के बिना नहीं मिटाए जा सकते केवल पानी और आत्मा के सू समाचार के द्वारा ही सच्चा प्रायस्वित किया जा सकता है हम केवल येश्यो के सच्चे सू समाचार में विश्वास करने के द्वारा बचाए जा सकते हैं मैं तुम्हारा उद्धार करता बनूगा हमें नई वाचा का प्रती उत्तर कैसे देना चाहिए इसे हमें अपने रिदे में विश्वास करना है और संप्रून संसार में प्रचार करना है हमारे प्रभू जो स्वर्ग में हैं हमसे एक नई वाचा बांती है मैं तुम्हारा उत्धार करता बनूँगा मैं तुम्हें पानी और लहु के द्वारा दुनिया के सारे पापों से पून तम मुक्त करूँगा मैं उन्हें जो मुझ पर विश्वास करते हैं निश्रे ही आसिस दूँगा क्या आप परमेश्वर के साथ इस नई वाचा पर विश्वास करते हैं हम अपने सारे पापों से बचाया जा सकते हैं और नया जिल्म पा सकते हैं जब हम पानी और लहु के द्वारा उसकी नई वाचा में और उसके उधार की सच्चाई में विश्वास करते हैं तब हम डॉक्टर पर विश्वास नहीं करते यदि वह हमारा सही उप्चार नहीं करता एक डॉक्टर को चाहिए कि पहले वह अपने मरीज का सही उप्चार करे और उसके बाद सही आउशदी निर्देश करे विबीन प्रकार की आउसदी है लेकिन डॉक्टर को यह जानना है कि कौन सी आउसदी बिल्कुल उपयुक्त है एक बार डॉक्टर अपने मरीज का उचीत रुप से इलाज करता है बहुत सी आउसदी है जो उन्हें स्वस्त करती है लेकिन गलत उचार से अच्छी आउसदी भी मरीज के हालत को और खराप कर देती है इसी प्रकार जब आप येशु पर विश्वास करते हैं आपको अपनी आत्मिक दशा को परमेश्वर के वचन के अनुसार जानना है जब आप परमेश्वर के वचन के द्वारा अपनी आत्मा को जाचते हैं तो आप वैसा ही पात हैं जैसे आपकी आत्मा की वास्तविक्स दीती है आत्मिक डॉक्टर अपने मरीजों को बिना किसी अपवात के स्वस्त कर सकता है वे सभी नया जन्म पा सकते हैं यदि आप कहते हैं मैं नहीं जानता कि मेरा चुटकरा हुआ है कि नहीं इसका अर्थ है कि आपका उद्धार नहीं हुआ यदि एक पादरी येश्व का सच्चा सीचे है तो उसे अपने विश्वास्यों के पाप समंधी समस्याव का समाधान करने की योग्य बना है लिया और कुरुस पर अपना प्राण दिया जब उन्होंने संपुर्ण पापों का दाम चुकाया तो क्या उन्होंने आपके पापों को दूर किया पानी और आत्मा के वचन के द्वारा सभी विश्वास्यों के पापों को मिटा दिया गया है सू समाचार एक विस्वोटक जैसा है यहां उची इमारतों से पहाडों तक विस्वोट करता है येशु का कारिय ऐसा ही है उसने उन सब के पापों को मिटा दिया है जो उस पर और पानी और आत्मा के सू समाचार पर विस्वास करते हैं आईए, अब हम पानी और आत्मा के सू समाचार को वैसे ही देखे, कैसे बाईबल में उसे व्यट्ट किया गया है। पुराने नियम में हाथों को रखने का सुसमाचार, पुराने नियम में हाथों को रखने का क्या उदेश्य था? इसका उदेश्य पापों को पाप बली पर डालना था। पुराना नियम के काल में एक पापी अपने प्रती दिन के पापों के कीमत के लिए बलीदान पर अपना हाथ रखता था। प्रती के नीचे उंडेल देता था। और इस प्रकार पापी का एक दिन का पाप क्षमा हो जाता है। एक वरस के पाप के लिए ले व्यवस्ता अधियाई 16 वचन 6 से 10 में इस तरह से लिखा है। पाप बली के बच्ड़े को जो उसी के लिए होगा चड़ा कर अपने और अपने घराने के लिए पश्चाताप करे। और उन दोनों बकरों को लेकर मिलाप वाले तंबू के द्वार पर यहवा के सामने खड़ा करे। और हारुन दोनों बकरों पर चिथिया डाले। एक चिथि यहवा के लिए और दूसरी चिथि अजाजेल के लिए हो। और जिस बकरे पर यहवा के नाम की चिठी निकले, उसको हारुन पाप बली के लिए चड़ाए, परन्तु जिस बकरे पर अजाजेल के लिए चिठी निकले, वह यहवा के सामने जीवता खड़ा किया जाए, कि उससे प्रायस चित किया जाए, और वह अजाजेल के लिए जंग और तीस में लिखा है यह कैसे हो सका? पहले महायाजक हारुन को बली के लिए उपस्तित होना पड़ता था. इस्राइलियों का प्रतिनेदी कौन था? परमेश्वर ने हारुन और उसकी संतानों को महायाजक नियुक्त किया था. हारुन अपने और अपने घरानों के प्रायाश्रित के लिए बैल की बली चड़ाता था. वह बैल का बलीदान करता था और कुछ लहु को साथ बार दया आसन के सामने छिड़ता था. उसे सबसे पहले अपने और अपने घराने के लिए प्रायाश्रित करना पड़ता था. प्रायाश्रित का अर्थ एक व्यक्ति के पाप को पाप बली पर स्था अपने और अपने घराने के पापों के लिए प्रायश्रित करने के बाद वह एक बकरे को प्रभु के सामने चड़ाता था, तथा दूसरे को बली के बकरे के रुप में जंगल में इसराइलियों की उपस्तिति में छोड़ देता था, एक बकरे को पाप बली के रुप में चड प्रशनंगन किया है। इसरायली पापी हो गया है। अब मैं इस बकरे पर अपना हाथ रखकर हमारे वर्जबर्ग के संपुन पापो को स्थाना अंतरित करता हूँ। वहां बकरे के गले को काड़ता था और तंबु के अंदर परम पवित्रस्थान में उसके लहु के साथ प्रवेस करता था। उसके पश्चात वहां कुछ लहु को लेकर दया आसन के सामने साथ बार छिड़कता था। परम पवित्रस्थान के अंदर वाचा का संदूक्त होता था। इसके ढखकन को दया आसन कहा जाता था। और इसमें पत्थर की दो वाचा की पत्टिया, मन्ने से बरा हुआ सोने का पात्र और हारुम की छड़ी जिसमें फूल आ गये थे वह रखा गया था। हारुम की छड़ उने साथ बार लहु को छिड़का जाता था। जैसे कि महायाजग के वस्तर के छोर पर सोने की घंटिया बंदी होती थी। उसे लहु के छिड़के जाने के समय बज़ती थी। ले व्यवस्ता अध्याई 16 वच्चन 14-15 में इस प्रकार लिखा है। तब वहां उस बचड़े बकरे को जो साधारन जानता है बलिदान करके उसके लोहु को बीच वाले परदे की भीतर ले जाए। और जिस प्रकार बचड़े के लहु से उसने किया था ठीक वैसा ही वह बकरे के लहु से भी करे। अर्थात उसको प्रायश्रित के ढखने के उपर और उसके सामने छिड जब जब वह बचड़े के लहु को छिड़कता था तब दब घंटी बजाता था और सारे इसराइली जो बहार एककत्र रहते थे घंटी की आवाद सुनते थे। जब महायाजग द्वरा उनके पापों का प्रायश्रित का कारिय समाप्थ हो जाता था घंटी की आवाद से य पापों की चिंता में था, अब मैं आजादी महसूस करता हूँ और लोग अपने पापों से मुक्त होकर अपने घर चले जाते थे। उस समय की घंटी की आवाज वैसी ही है जैसे पानी और आत्मा का सुसमाचार येश्यु का बप्तिस्मा हमारे उत्धार के लिए हैं। सभी पाप माफ हो जाते थे। उनके पाप परमेशवर के सामने से धुल जाते थे। इसराइलियों के लिए बकरे का बलिदान चड़ाने के बाद महायाजक तंबू के बाहर प्रतिक्षा करते हुए लोगों के पास चला जाता था। उनके देखते हुए महायाजक हारुन उ दूसरे बकरे के सीर पर अपना हाथ रखता था। लई विवास्ता अध्याज 16 वचन 21 और 22 पद में और हारुन अपने दोनों हाथों को जीवित बकरे के सीर पर रखकर इसराइलियों के सब अधर्म के कामों और उनके सब अपराधों निदान सारे पापों का अंगिकार करे और उनको बकरे के सीर पर डाल कर उसको किसी मनुष्य के हाथ जो इस काम के लिए तयार हो जंगल में भेज कर छुड़वा दे। और वह बकरा उनके सब अधर्म के कामों को अपने उपर लादे हुए किसी निराले देश में उठा ले जाएगा। इसलिए वह मनुष्य उस जंगल में छोड़ दे। महायाजक हारुन दूसरे बकरे के उपर अपने हाथों को रखता था और परमेश्वर के सामने इसरायलियों के सारे साल भर के पापों का अंगिकार करता था। पहला न्याय की पुस्तत में, दूसरा उनके रिदे की पटियों पर। इसलिए यदि लोगों को अपने पापों का प्रायश्रिक करना है, तो उनके पापों को न्याय की किताब एवं उनके रिदे के पटियों से मिटाना होगा। प्रायश्रिक के दिन एक बकरा न्याय की क लिएक को क्या दर्साद आता। यह की उध्धार करता आएगा और एक ही बार में सभी के पापों को सही रिधी से मिटा देगा। बक्रे के सिर्व पर हाथ रखने के दवारा महा याजक लोगों को दिखाता है कि उनके साल भर के पाप बक्रे के उपर चड़े गया है। जब बकरे के सिर पर पाप डाला जाता था, तो एक नियुक्त व्यक्ति बकरे को जंगल में छोड़ दिता था। पलिस्तिनी की जमीन मरू भूमी थी। वहां बकरा जो इसराइलियों के वार्षिक पापो को अपने उपर उठाता था, वहां एक व्यक्ति के द्वारा जंगल के ऐसी जगह में जहां न तो पानी है और न तो घास है, वहां छोड़ दिया जाता था। लोग खड़े होकर बकरे को जंगल की और जहाते देखते थे। वह अपने आप से कहते थे, मुझे मरना चाहिए था, लेकिन बली का बकरा मेरे बदले में मरा। पाप की मजदूरी मृत्यू है लेकिन बकरा मेरे बदले में मरा। बली के बकरे आपका धनेवाद। आपकी मृत्यू का अर्थ है मैं जी सकता हूँ। इस प्रकार बकरे को जंगल में दूर छोड़ दिया जाता था और इसराइली अपने वारशिक पापों को भूल जाते थे जब आपके रिदे का पाप बाप बली पर डाला दिया जाता था तो आप सुद्ध किये जाते थे। यह आसान है। सच्चा ही हमेशा आसान होती है जब हम इसे समझते हैं। बकरा जंगल में अद्रश्य हो जाता था। आदमी जो उसे छोड़ने जाता था अकेला छोड़कर वापस आ जाता था। इसराइलों का वर्स बर का पाप दूर हो जाता था। बकरा जंगल में बीना पानी का वह घास के इसराइलों के पापों के लिए मर जाता था। पाप साफ कर दिया जाता था। पूराने नियम में एक दिन के पाप और एक वर्षड के पाप इसी प्रकार से माफ किये जाते थे। वैसे ही पर्मेश्वर की वाचा है, जो हमारे पाप एक ही बार में सब के लिए एक्षमा किये गए। यहां उसकी वाचा है कि वहां मसी को भीचेगा और वहां हमें हमारे जीवन भर के पापों से छुड़ाएगा। यहां वाचा येश्व के बप्तिस्मा के द्वारा आगे आती है। नए नियम में पानी और आत्मा से नया जिन्म प्राप्त करना क्या है। क्यों येश्व ने युहना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा लिया। जगत के सारे पापों को अपने उपर उठाकर धार्मिक्ता को पूरा करने के लिए नए नियम में येश्व का बप्तिस्मा पूरानी नियम में हाथों को रखने जैसा ही है। मत्यरचित सुलसमाचार अधियाई 3 वचन 13 से 15 पड़े। उस समय येशु गल्ली से यर्दन के किनारे पर युहन्ना के पास उससे बप्तिस्मा लेने आया। परंतु युहन्ना यह कहकर उससे रोकने लगा कि मुझे तेरे हाथों से बप्तिस्मा लेने की आवश्यक्ता है और तु मेरे पास आया है। येशु ने उसको उतर दिया कि आप तो ऐसा ही होने दे क्योंकि हमें इसी रिती से सब धार्मिक्ता को पूरा करना उचीत है। तब उसने उसकी बात मान ली। येशु ने यर्दन नदी में जाकर युहना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा लिया और सारी धार्मिक्ता को पूरा किया। उसका बप्तिस्मा युहना द्वारा हुआ। युहना जो स्त्रियों से उत्पन होने वाले में सबसे बड़ा था। मत्यरति सुर्समाचार, अध्याई 11, वचन 11 और 12 कहता है, मैं तुम से सच कहता हूँ, जो स्त्रियों से जन्मे है, उन में से युहन्ना वक्तिस्मा देने वाले से बड़ा कोई नहीं हुआ, पर जो स्वर्ग के राज्ये में छोटे से छोटा है, वह उससे बड़ा है, युहन आपके पास आया, यानि कि युहन्ना वक्तिस्मा देने वाले के पास गया, तो उसने कहा, मुझे तेरे हाथ से बक्तिस्मा लेनी की आवशकता है, और तू मेरे पास आया है, अब तो ऐसा ही होने दे, क्योंकि हमें इसी रिती से सब धार्मिक्ता को पूरा करना उचित है, तब उन्हें उसने उसकी बात मान लिए, उसका उद्देश्य मनुष्य जाती के पापों से क्षमा दिलाना था, जिसे परमेश्वर की संतान वो बन जाए, येश्टु ने युहन्ना से कहा, हमें पानी और आत्मा के द्वारा नए जन्म की सूस समाचार को पूरा करना है, हम लोग अपने सारे पापों से उची तृती से बचाए गए हैं, येश्टु का बप्तिस्मा इसलिए हुआ, ताकि हमारे पाप उसके उपर डाल दिये जाए, येश्टु इस संसार में आया, और उसका बप्तिस्मा तीस वरस की उम्र में हुआ, यहां उसकी प्रथम सेवक आई थी, येश्टु ने संसार के सारे पापों को उठा कर सारी धार्मिक्ता को पुरा किया, इसलिए वह सब लोगों को पवित्र करता है, येश्टु इस संसार में आया, और उची तृती से बप्तिस्मा लिया, ताकि हमें सारे पापों से छुड़ाए, इस प्रकार कि पापों को लेकर कुरूस पर मारा जाएगा, परन्तु वह पिता की इच्छा का आगनाकारी बना रहा, ये कहते हुए कि तो भी जैसा मैं चाहता हूं वैसा नहीं, परन्तु जैसा तू चाहता है, वैसा ही हो, पिता की इच्छा थी कि मनुष्य जाती के सभी पापों को सम अतह येशु ने आगनाकारी पुत्र बनकर अपने पिता की आगना को मानकर युहन्ना बप्तिस्म द्वारा बप्तिस्मा लिया। युहन्ना बप्तिस्मा देने वाले ने यह गवाही थी। क्या आप में पाप अभी भी बाकी है? क्या आप एक धर्मी व्यक्ति है या एक पापी है? सच्चा यह है कि येशु संसार के पापों को उठा कर हम सब के लिए कुरूस पर बलिदान हो गया। जब हम संसार में पैदा होते हैं तो हम एक से दस वर्स के उम्र में भी पाप करते हैं। लेकिन येशु ने उन पापों को भी अपने उपर उठा लिया। हम 11 से 20 साल की उम्र में जो पाप करते हैं उसको भी येशु ने उठा लिये। हम 21 से 45 सालों के बीच में भी पाप करते हैं। उसने उन सभी पापों को वैसे उठा लिया जैसे उसने हमारे दूसरे पापों को उठाया। वहाँ संसार के सभी पापों को उठा कर कुरूस पर चड़ गया हम अपने जन्म के दिन से लेकर मृत्यों के दिन तक पाप करते हैं लेकिन उसने सारे पापों को उठा लिया देखो परमेशोर का मिमना जो जगत का पाप उठा ले जाता है सब पाप पहले मनुष्य आदम से लेकर अंति मनुष्य जो इस संसार में पैदा होगा चाए वहाँ जहां कहीं का भी हो उसने उन सब पापों को उठा लिया उसने चुनाव नहीं किया कि किसका पाप अपने उपर उठाए उसने हम में से कुछ लोगों को प्रेम करने का निर्ण ही नहीं किया वहाँ सरील में पैदा हुआ और सारे संसार के सारे पापों को उठा कर कुरूस पर बलिदान हो गया उसने हम सब का निया अपने उपर ले लिया और संसार के सारे पापों को हमेशा के लिए मिटा दिया। कोई भी व्यक्ति उसके उधार से वंचित नहीं किया गया। संसार के सब पापों का मैं हमारे सबी पाप से मिलित है। येशु ने उन सारे पापों को उठा लिया है। अपने बप्तिस्मा और लहु से उसने संसार के सारे पापों को शुद्ध किया है। उसने अपने बप्तिस्मा के द्वारा उसे उठा लिया और हमारे बदले में न्य पूरा हुआ जिसका अर्थ है मनुष्य जाती के लिए उत्थार का कार्य पूरा हो गया। इसलिए कि पवित्र सास्तर की बात पूरी हो उसने कहा मैं प्यासा हूँ। जहां वह परमेश्वर की दाहिनी और बैठा हुआ है। येशु का बप्तिस्मा और कुरूस पर मृत्यु द्वारा सारे पापो को धोना ही पापी और आत्मा से नया जिन्म पाने का धन्य सुसमाचार है। इस पर विश्वास कीजिए आपके सारे पाप माफ कर दिये जाएंगे। हम हर दिन पस्षाताफ करके अपने पापो का प्रायश्रित करते हैं। चुटकारा सभी के लिए एक ही बार येशु का बप्तिस्मा और कुरूस पर उसकी मृत्यु के द्वारा उपलत है। इबरानियो अध्याई 10 वचन 18 में लिखा है, जब इनकीक शमा हो गई है तो फिर पाप का बलिदान नहीं रहा। अब हमें येशु के बप्तिस्मा और कुरूस के बलिदान के द्वारा चुटकारे पर विश्वास करना है। विश्वास कीजिए और आपका उध्धार हो जाएगा। रोमियो की पत्री अध्याई 5 वचन 1 और 2 कहता है। सो जब हम विश्वास से ही धर्मी ठहरें तो अपने येशु मसी के द्वारा परमेश्वर के साथ मेल रखें। जिसके द्वारा विश्वास के कारण उस अनुगर तक जिसमें हम बने हैं हमारी पहुँझ भी हुई और परमेश्वर की महिमा की आशापर घमंड करें। धर्मी ठहरें का और कोई रास्ता नहीं है केवल पानी और आत्मा के धन्यसू समाचार पर विश्वास करना है। परमेशुर की व्यवस्था का उद्देश्य, क्या हम व्यवस्था के द्वारा पवित्र हो सकते हैं, नहीं, हम नहीं हो सकते, व्यवस्था हमें केवल पापों की जानकारी देता है, इबरानियों अध्याई 10 वचन 9 यह लिखा है, फिर यह भी कहता है कि देख में आ गया हूं ताकि तेरी इच्छा पूरी करों, निदान वह पहले को उठा लेता है ताकि दूसरे को नियुक्त करें, हम व्यवस्था के द्वारा पवित्र ही नहीं हो सकते, यह केवल हमें पापी बनाता है, पवित्र ठहरने के लिए परमेशुर का अर्थ यह नहीं है कि व्यवस्था क पालन किया जा है, रोमियो अध्यायतीन बचन 20 कहता है, व्यवस्था के द्वारा पाप की भैचान होती है, अबरहाम से वाचा बांधने के 430 साल बाद परमेशुर ने मूसा के द्वारा इजरायलों को व्यवस्था दी, व्यवस्था इसलिए दी गई कि वे जाने की परमे पाप का कोई ग्नान नहीं था, परमेशुर ने व्यवस्था को इसलिए दिया ताकि लोग पाप को समझ सके, अतहा व्यवस्था का उद्देश्य केवल यह है कि हम जान सके कि परमेशुर के सामने हम सब पापी है, इस ग्नान के द्वारा हमें येशु के पास पानी और आत् येशु समाचार के द्वारा वापस आना है, यही व्यवस्था का उद्देश्य है जो परमेश्वर ने हमें दिया है, येशु परमेश्वर की इच्छा को पूरा करना है, हमें परमेश्वर के सामने क्या करना है, हमें येशु मसी के द्वारा परमेश्वर के छुटकारे पर विश्वास करना है। बलिदान चड़ाये जाने के द्वारा पवित्र किये गए है। अब आपको जो उस पर विश्वास करते हैं केवल अनंत जीवन देता है। अब वे जो पानी और आत्मा के सू समाचार पर विश्वास करते हैं उन्हें अपने आत्मा की मुहर देता है। येश्वी संसार में आया और संसार के सारे पापो को अपने उपर उठाया और कुरुस पर मर गया। इस प्रकार उसने अपना कार्य पूरा किया। अब प्रभु का कार्य समाप्त हो गया। वहां पिता के दाही ने हाथ में जा बैठा है। हमें अपने येश्वी पर विश्वास करना है कि उसने हमें अनंत काल तक के पापों से बचाया है। उसने अपने लहु और बबतिसमा के द्वारा हमें हमेशा के लिए सिद्र किया है वो जो परमेशर के बहरी बनते है परमेशर के बहरी कौन है? वे जो येश cucumber में विश्वास करते हैं लेकिन जिनके रिदों में अध़ीवी पाप है इबरान्यों की पत्री अध्याई 10 वचन 12-14 में प्रभु कहते हैं पर यह व्यक्ति तो पापों के बदले एक ही बलिदान सरवदा के लिए चड़ा कर परमेश्वर के दाही ने जावेठा और उसी समय से इसकी बाट जो रहा है कि उसके बैरी उसके पाउं के नीचे की पीडी बने क्योंकि उसने एक ही चड़ावे के द्वारा उन्हें जो पवित्र किये जाते हैं सरवदा के लिए सिद्ध कर दिया है उसके बैरी अब भी कहते हैं परमेश्वर कुपया मेरे पापो को ख्षमा करे शैतान और उनके अनुयाई पानी और आत्मा के सू समाचार पर विश्वास नहीं करते और लगातार माफी मांगते रहता है हमारा प्रभू परमेश्वर अभी उनका न्याई नहीं करेगा लेकिन जब येश्व दुबारा आएगा उस दिन वे दोसी ठहराए जाएंगे और हमेशा के लिए नरक का दंड पाएंगे जब तक उनके पास पस्चाताप करके छुटकारा पाकर धर्मी बनने की आशा है परमेश्वर सै सकता है हमारे येश्व हमसे सारे पापों को अपने उपर उठा कर कुरूस पर चड़ गया उनके लिए जो उस पर विश्वास करते हैं येश्व दूसरी बार उन सब के लिए जो उस पर विश्वास करते हैं छुटकारा देगा हे प्रभू खुपया जल्दी आईए वहां दूसरी बार जो निर्दोस है उन्हें अपने साथ ले जाएगा और स्वर्ग में वो हमेशा के लिए राज करेगा जो लोग पापी बनी रहते हैं वहां प्रभू आएगा तो उन्हें स्वर्ग में कोई स्थान नहीं मिलेगा अंतिम दिन उनका न्याय किया जाएगा और वे नरक की आग में डाल दिये जाएंगे यह दंड उन लोगों का इंतजार कर रहा है जो पानी और आत्मा द्वारा नये जन्मों पर विश्वास करने से इंकार करते हैं हमारे प्रभू उनको जो असत्य पर विश्वास करते हैं उनको बहरी जानता है इस कारण हमें असत्य से लड़ना है इसलिए हमें पानी और आत्मा के द्वारा नया जन्म पाने के धन्य सूर समाचार पर विश्वास करना ही है क्या अब हमें अपने पापों के लिए प्रायश्रित करने की आवेशक्ता है या हमारा कर्जा यानि की पाप पूरी विती से चुका दिये गए है नहीं बिल्कुल नहीं इब्रानियों अध्याई 10 वचन 15 और 16 कहता है पवित्र आत्मा भी हमें यही गवाई देता है क्योंकि उसने पहले कहा था कि प्रभु कहता है कि जो वाचा मैं उन दिनों के बाद उनसे बांदूंगा वह यह है कि मैं अपनी व्यवस्थाओं को उनके रिदे पर लिखूंगा और मैं उनके विवेक में डालूंगा हमारे पापों को मीटाने के बाद पर्मेश्व ने कहा जो वाचा मैं उन दिनों के बाद उनसे मांदूंगा वह यह है यह वाचा क्या है? कि मैं अपनी व्यवस्थाओं को उनके रिदे में लिखूंगा और उनके विवेक में डारूंगा हमने पहले उसकी व्यवस्था के अनुसार जीवन व्यतीत करने का प्रयास किया लेकिन हम व्यवस्ता के द्वारा पूरी रिती से उद्धार नहीं पा सके। बाद में हम जान पाए कि येशु पहले से ही उन सब का उद्धार कर चुका है जो पानी और आत्मा के धन्यसु समाचार पर विश्वास करते हैं जो कोई भी येशु के बप्तिस्मा और लहु पर विश्वास करते हैं वे छुटकारा पाते हैं येशु उद्धार का प्रभू है प्रेरितों के काम अध्याई 4 वचन 12 में लिखा है स्वर्ग के नीचे मनुश्य में और कोई दूसरा नाम नहीं दिया गया जिसके द्वारा हम उद्धार पाशके येशु हमारे उद्धार करता के रूप में दुनिया में आया क्योंकि हम अपने कर्मों के द्वारा कभी नहीं बच सकते थे येशु ने हमें बचाया और हमारे रिदे की पटियों पर लिख दिया है कि उसने अपने प्रेम के विधान और उद्धार से हमें बचाया है इबरानियों अध्याइदस वचल 17 और 18 में लिखा है मैं उनके पापों को और उनके अधर्म के कामों को फिर कभी स्मरन नहीं करूँगा और जब इनकी क्षमा हो गई है तो फिर पाप का बरिदान नहीं रहा अब वह हमारे अधर्म के कामों को फिर कभी स्मरन नहीं करेगा अब उसने हमारे सारे पापों को हर लिया है हम विश्वासयों के पास और कुछ बाकी नहीं है जिसके लिए क्षमा किया जाए हमारे कर्ज पूरी रिटी से चुका दिये गए है और कुछ भी शेष नहीं रहा जिसका पूनह भुगतान किया जाए येशु की सेवकाई में विश्वास करने के द्वारा लोग बच जाते हैं जो हमें उसके बबतिसमा और कुरूस पर बहाए गए लहु के द्वारा बचाता है अब हमें येश्रु के पानी और लहू में विश्वास करना है युहन्ना अधियाए 8 वचन 32 में लिखा है तुम सत्य को जानोगे और सत्य तुम्हें स्वतंत्र करेगा इसलिए येश्रु के उध्धार में विश्वास करे उध्धार पाना स्वास लेने की अपेक्षा सरल है आपको केवल जैसा वह है वैसा ही विश्वास करना है परमेश्वर के वचन पर विश्वास करना ही उध्धार है विश्वास कीजिए कि येश्रु हमारा उध्धार करता है येश्रु के बब्तिस्मा और कुरुस पर उसकी मृत्यु में और यह विश्वास करे कि उध्धार आपका है अपने विचारों का इंकार करे और केवल येश्रु के उध्धार में विश्वास करे मैं प्रात्ना करता हूँ कि आप ये शुपर सच्मुच विश्वास करे और वह अपने साथ अनंत जीवन की और आपकी अगवाई करने के लिए तयार है